की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी social science teacher. And कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? I hope आप सब ठीक हो एंड I also hope कि सारे बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। सो, ये लेक्चर किसके लिए चल रहा है? क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए। ओके, एंड चैप्टर आप बच्चों का क्या चल रहा है? SOCIALISM IN EUROPE AND THE RUSSIAN REVOLUTION. Lecture nine तक हम लोग पहुंच चुके हैं। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है। आज के क्लास में और भी फन और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्लास। ये आप बच्चों का टाइम टेबल है। मंडे टू सैटरडे आपकी क्लासेस होती हैं 8 A M biology, 9 A M social science, 10 A M chemistry, 11 A M maths और 12 P M physics. Evening 4 P M chemistry, 5 P M maths, 6 P M biology, 7 P M physics और अभी 8 बज रहे हैं तो 8 पी एम आप लोगों की मेरे साथ Social Science की क्लास होती है। एंड एक बहुत ही एक्साइटिंग अनाउंसमेंट आप सारे बच्चों के लिए, class ninth English medium VIP course बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है। एंड इस कोर्स में क्या होगा, आपको doubtnut के टॉप टीचर्स के रिकॉर्डेड लेक्चर्स दिए जाएंगे एंड यही टीचर्स एकदम लाइव कमेंट सेक्शन में आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे। ये कोर्स वैसे बेस्ट क्यों है? क्योंकि टॉप टीचर्स, बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड टीचर्स जो पहले भी बच्चों की हेल्प कर चुकी हैं अच्छा रिजल्ट लाने में, अब यही टीचर्स आप बच्चों की भी हेल्प करेंगे। सो बहुत ईजी हो जाएगा इस कोर्स के साथ टॉप रिजल्ट्स और बेस्ट रिजल्ट्स लाना। एंड जैसा कि मैंने आपको बताया, आपके सारे डाउट्स को एकदम लाइव कमेंट सेक्शन में क्लियर कर दिया जाएगा। So meet your top teachers, या आप बच्चों के टॉप टीचर्स हैं जो आपकी हेल्प करेंगे इस कोर्स में। Physics, chemistry, biology, social science, maths and English teachers. तो अगर हम Social Science की बात करें तो उज्ज्वला मैम और मैं, हम दोनों आप बच्चों की Social Science में हेल्प करेंगे। एंड ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं ऐसे बच्चों के जिन्होंने अपने फैमिली, विलेज और doubtnut का भी नाम रोशन करा है। सो नीलेश यादव विलेज टॉपर रह चुके हैं बिहार से। क्लास टेंथ में इनका स्कोर था 91.2% और शानू कुमार डिस्ट्रिक्ट टॉपर रह चुके हैं वैशाली बिहार से। क्लास टेंथ में इनका स्कोर था 91%। और ऐसे और भी बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने इस कोर्स को ज्वाइन किया, जिन्होंने doubtnut को ज्वाइन किया एंड काफ़ी अच्छा उनका रिजल्ट रहा है। इनफैक्ट 100 से भी ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिनके 85% मार्क्स भी आए हैं। सो आप बच्चों के लिए भी बहुत ईजी हो जाएगा इस कोर्स के साथ टॉप रिजल्ट्स लाना। सो, कैसे करोगे आप लोग डाउट्स का सफाया doubtnut के साथ? तो ये फर्स्ट पॉइंट सारे बच्चों को पता होगा, doubtnut नंबर 1 इंस्टीट्यूट है डाउट सॉल्विंग के क्षेत्र में। तो अगर हम डाउट सॉल्विंग की बात करें तो doubtnut बेस्ट है। एंड जब आप इस कोर्स को ज्वाइन करोगे आपको रोज़ होमवर्क दिया जाएगा, नोट्स भी अवेलेबल होंगे और रेगुलर बेसिस में आप बच्चों का टेस्ट होगा। टेस्ट के बाद आप बच्चों को भी आइडिया लग जाएगा कि तैयारी कैसी चल रही है। एंड होमवर्क, नोट्स और टेस्ट के हर सवाल का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। क्लासेस अगर आप चाहो तो क्लास के टाइम पर देख सकते हो। मान लो कोई और क्लास है, कोई और काम है, तो आप बाद में भी इन क्लासेस को अटेंड करके अपने सारे डाउट्स को क्लियर कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि होमवर्क में कोई डाउट है, होमवर्क समझ नहीं आ रहा, तो बहुत ईजिली आपको हमारे ऐप पर सॉल्यूशन मिल जाएगा। अगर क्लास के बीच में आपको लगता है कि सर या मैम से कोई डाउट पूछ के अपना डाउट क्लियर करना है, तो आपको क्या करना होगा, कमेंट सेक्शन में हैशटैग डाउट लिखो, साथ ही साथ अपने डाउट को भी लिख दो और हमारे टॉप टीचर्स एकदम लाइव कमेंट सेक्शन में आपके डाउट को क्लियर कर देंगे। इन केस आप बाद में क्लास को देख के अपने डाउट को पूछते हो तो ऐसे में 24 टू 48 आवर्स के अंदर आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा। अगर आपकी टेक्स्ट बुक में भी कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको समझ नहीं आ रहा या थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, तब भी आपको बहुत ईजिली हमारे ऐप पर सोल्यूशन मिल जाएगा। तो काफ़ी सारी डिटेल्स इस कोर्स के बारे में मैंने आप बच्चों को बता दी हैं। अगर आप और जानना चाहते हो या फिर अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो इस कोर्स को तो आप हमें कॉल कर सकते हो। नंबर है zero one two four seven one five eight two five zero, या फिर आप लोग कमेंट भी कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में भी लिख के बता सकते हो। तो अभी आप बच्चों के स्क्रीन के सामने एक पोल आने वाला है, जल्दी से उस पोल को आंसर कर दो और बता दो क्या आप class 9 बोर्ड वीआईपी कोर्स को ज्वाइन करना चाहोगे। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। एक और बहुत ही अमेजिंग न्यूज़ आप सारे बच्चों के लिए। अब doubtnut के साथ इंग्लिश लिखना ही नहीं बल्कि इंग्लिश बोलना भी बहुत ईजी हो जाएगा, क्योंकि doubtnut के top English teachers Rubaina ma'am और भूमिका मैम आप दो, आप लोगों के लिए एक बहुत ही स्पेशल कोर्स लेके आ रहे हैं, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स। ठीक है, सो अभी आप बच्चों के स्क्रीन के सामने एक और पोल आने वाला है, जल्दी से उस पोल को आंसर कर दो और बता दो क्या आप लोग इंग्लिश स्पीकिंग वीआईपी कोर्स को ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड हो। सो एटीन्थ जुलाई को आप बच्चों का doubtnut में स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है। 3 PM to 4 PM के बीच में आपका ये टेस्ट होगा। एंड कौन-कौन से बच्चे इस टेस्ट में पार्ट ले सकते हैं? क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ के सारे बच्चे, ऐसे बच्चे जो आईआईटी, जेईई की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सारे बच्चे इस टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हो। एंड इस टेस्ट के थ्रू हम लोग टोटल 1 करोड़ वर्थ की स्कॉलरशिप आप बच्चों को दे रहे हैं। सो बहुत ही कम टाइम बचा है, जल्दी से जाके रजिस्टर करो और अपने दोस्तों को भी बताओ।
ओके, तो हमने इस चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक्स को कवर कर लिया है। हमने लिबरल्स के बारे में समझ लिया, रेडिकल समझ लिया, कंजर्वेटिव भी हो गया, सोशलिस्ट भी हो गया, और Russian Revolution हमने स्टार्ट कर लिया इस टॉपिक को। आज के क्लास में इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स, ठीक है, ब्लडी संडे, इन सारे टॉपिक्स को हम आज के क्लास में कवर करेंगे। तो सुपर इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है, आपको अच्छे से सुनना है। ओके, चलो, प्रीवियस लेक्चर में आप बच्चों को होमवर्क दिया गया था, है ना, और काफ़ी सारे बच्चों ने होमवर्क किया, वेरी गुड। आर्यन, अभिषेक, राज पांडे, राज पांडे आपने सब कुछ हाईलाइट भी किया, वेरी गुड, ठीक है। अच्छा, वैसे अगर टेस्ट में ये सब लिखो तो पेंसिल से अंडरलाइन कर देना, ऐसे ग्रीन पर्पल इन सारे कलर्स को यूज़ नहीं करना। ओके अभिषेक, आप आंसर को थोड़ा सा और बड़ा कर सकते हो, ठीक है। अगर वन मार्कर में क्वेश्चन आता है फिर तो ठीक है, वरना थोड़ा सा और इंक्रीज करो आंसर के लेंथ को। And Anushya very good, point wise लिखा है सब कुछ। Dev very good, Gauri, Isha, Shubham, Justin, आप सारे बच्चों ने होमवर्क किया है, वेरी गुड। और भी बच्चे हैं जिन्होंने होमवर्क किया, मैं आपको बताती रहती हूँ, पॉसिबल नहीं हो पाता सारे स्क्रीनशॉट्स लाना, पर हाँ मैं चेक कर लेती हूँ आपके answers. So very good, keep it up, ठीक है। चलो अब हम प्रीवियस लेक्चर के आपके डाउट्स को क्लियर करते हैं। अच्छा, कुछ डाउट्स रिपीटेड क्वेश्चंस के थे, तो I think may be आप आ, कुछ बच्चों ने बीच के लेक्चर्स को मिस कर दिया, तो आप प्रीवियस लेक्चर्स को अच्छे से देख लो, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर भी नहीं होता तो पूछ लेना, फिर से फ्यूचर क्लासेस में क्लियर कर दिया जाएगा। चलो लवकुश, आपने पूछा है कि मेंशेविक ग्रुप के लीडर कौन थे। बहुत ही अच्छा सवाल। बोल्शेविक्स के बारे में तो आपको आ, बता दिया जाता है आपके टेक्स्ट बुक में, क्योंकि लेनिन होते हैं बोल्शेविक ग्रुप के लीडर, और लेनिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, ठीक है, बार बार उनके बारे में आपको काफ़ी कुछ बताया जाएगा। सो मेंशेविक ग्रुप के बारे में ज़्यादा नहीं बताया जाता है। तो स्टार्टिंग में उनके लीडर जूलियस मार्टॉफ थे। ओके, सो मैं टाइप करके लेके आई हूँ, अगर किसी बच्चे को स्पेलिंग में भी दिक्कत हो तो देख लो, ठीक है। जूलियस मार्टॉफ थे मेंशेविक ग्रुप के लीडर। दिव्यांशु और ईशा, आप दोनों का मतलब सेम सा ही क्वेश्चन था, सेम सा ही डाउट था। लिबरल्स, रेडिकल्स और सोशलिस्ट में डिफरेंस पूछा है दिव्यांशु ने, ठीक है। अच्छा देखो, लिबरल्स और रेडिकल्स के बारे में मैं आपको बताती हूँ। ये दोनों लोग ऐसे थे जो चाहते थे कि सिस्टम बदल जाए, ठीक है, सिस्टम चेंज हो जाए। सो लिबरल्स और रेडिकल्स के बीच में ये सिमिलैरिटी हो गई कि दोनों चाहते हैं कि सिस्टम बदल जाए, राजा रानी को हटा दिया जाए, कोई और सिस्टम स्टार्ट हो जाए। पर अगर आप मेन डिफरेंस पूछो, मेन फर्क पूछो इन दोनों के बीच में, तो लिबरल्स में जनरली मिडिल क्लास के लोग आ जाते हैं, middle class, upper middle class के लोग लिबरल कैटेगरी में आते हैं, और रेडिकल्स में जनरली पुअर क्लास के लोगों को रेडिकल्स के कैटेगरी में डाला जाता है, पर मिडिल क्लास के लोग भी होते थे, कम होते थे।
इसके अलावा एक बहुत ही मेजर डिफरेंस इन लोगों के बीच में ये भी है कि लिबरल्स विमेन को वोटिंग राइट देने में विश्वास नहीं रखते थे। ओके, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज में उनका विश्वास नहीं था, इसलिए आपके बुक्स में एक सेंटेंस भी लिखा होगा कि liberals can not be called as democrats. ये डेमोक्रेट्स नहीं थे, डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं करते थे। पर रेडिकल्स, उनको फर्क नहीं पड़ता, वो कहते हैं कि नहीं, विमेन को वोटिंग राइट्स मिलने चाहिए, ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, सो ये मेन डिफरेंस है, ठीक है। सो ईशा, आई थिंक आपका क्वेश्चन था कि लिबरल्स के बारे में बता दो, तो मैंने लिबरल्स के बारे में भी बता दिया इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट, सोशलिस्ट। देखो, सोशलिस्ट ऐसे लोग हैं जो सोशलिज्म आइडियोलॉजी के ऊपर विश्वास रखते हैं, ठीक है। सोशलिज्म में क्या कहा जाता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई एक रिसोर्स है सोसाइटी में, उस रिसोर्स को रिच लोगों ने खरीद के अपने पास रख लिया, ठीक है। अगर कोई रिसोर्स है तो वो पूरे सोसाइटी का होना चाहिए, ठीक है। सारे रिसोर्सेज को बराबर तरीके से लोगों तक पहुंचाओ, ये सोशलिज्म में कहा जाता है। तो ऐसे लोग जो सोशलिज्म के आइडियोलॉजी में विश्वास रखते हैं उनको सोशलिस्ट कहा जाता है, ठीक है। सो ये तीनों जो टर्म्स हैं, इन तीनों का मतलब अलग है। And I hope Divyanshu, Isha, अब आपको थोड़ा और अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। आलोक, आपने कार्ल मार्क्स के बारे में पूछा है और आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका डाउट है, क्योंकि इस चैप्टर में से अक्सर कार्ल मार्क्स के ऊपर कोई ना कोई क्वेश्चन आ ही जाता है। क्योंकि जब हम सोशलिज्म वर्ड के बारे में बात करते हैं तो सोशलिज्म वर्ड सुनते ही कार्ल मार्क्स का नाम दिमाग में आता है, इतना इंपॉर्टेंट उनका कंट्रीब्यूशन था। ओके, सो कार्ल मार्क्स के बारे में आप ये याद रखना कि सोशलिस्ट थे, सोशलिज्म की आइडियोलॉजी में इनका बहुत ज़्यादा विश्वास था। एंड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो इन्होंने कही थी कि अगर हमें सोसाइटी को डेवलप करना है तो हमें क्या करना होगा, कैपिटलिज्म को, कैपिटलिस्ट को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमेशा कहते रहते थे कि एक इंडस्ट्री में क्या होता है, एक इंसान होते हैं, ठीक है, एंड उनके नीचे बहुत सारे लोग काम करते हैं, ठीक है। वो जो एक इंसान होते हैं वो ओनर होते हैं कंपनी के, ठीक है। और ये जो बहुत सारे लोग हैं जो इनके अंडर काम करते हैं, इनके साथ अक्सर क्या होता है, ये लोग दिन रात मेहनत करते हैं, इनको सैलरी भी अच्छी नहीं दी जाती, ठीक है, बहुत परेशान रहते हैं। और ये लोग इतनी मेहनत करते हैं पर एंड में प्रॉफिट उठा के कौन लेके चले जाते हैं, कैपिटलिस्ट, ओके, मतलब जो ओनर है। तो कार्ल मार्क्स कहते थे कि अगर सोसाइटी को बदलना है तो एक ही सोल्यूशन है, ये जो ओनर है, ये जो आ, जो मेन बॉस हैं, ठीक है, इनको हटाओ, ठीक है, कैपिटलिज्म को हटाओ, कैपिटलिस्ट सोसाइटी को हटाओ, तभी हम लोग डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। सो कार्ल मार्क्स के बारे में हमने इतना ही पढ़ा था। आलोक, आई होप ये डाउट आपका क्लियर हो गया है।
नेक्स्ट, अच्छा कल के क्लास में काफ़ी सारे बच्चों ने आईएएस से रिलेटेड डाउट्स पूछे हैं, तो मैं उनको भी क्लियर कर देती हूँ। भावेश और आगम, आप दोनों का एक सिमिलर सा डाउट था कि आईएएस बनने के लिए क्या करना होगा या आफ्टर टेंथ के बाद कौन से सब्जेक्ट को लेना होगा, प्लीज़ बता दीजिए। अच्छा, क्लास टेंथ के बाद आप लोग अपने मर्जी का सब्जेक्ट ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको ह्यूमैनिटीज़ पसंद है वो लो, कॉमर्स पसंद है वो लो, साइंस भी आप, अगर आपको पसंद है कोई दिक्कत नहीं, आप साइंस ले सकते हो। अगर आपको आईएएस बनना है तो आपको, आपके पास बस कोई भी एक डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, कोई भी एक बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए। उसके बाद आपको एक एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ता है, ओके। वो एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद आप आईएएस या फिर और कोई सिविल सर्विस के पोस्ट में जा सकते हो। तो टेंथ के बाद ऐसे कोई मैंडेटरी नहीं है कि यही सब्जेक्ट लेना पड़ेगा आईएएस बनने के लिए, पर हाँ, जब आप तैयारी करोगे आईएएस बनने के लिए तो आपको ऑटोमेटिकली इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ह्यूमैनिटीज़ के, एसएसटी के सारे बुक्स पढ़ने पड़ेंगे। तो अगर आप इलेवेंथ में ह्यूमैनिटीज़ का सब्जेक्ट लेते हो तो आपको एक एडवांटेज रहेगा कि आगे जाके आपको फिर से वो बुक्स उतने अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप साइंस लेते हो तो आगे जाके आपको फिर से ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स को पढ़ना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। बाकी आपको जो सब्जेक्ट अच्छा लगता हो वो सब्जेक्ट आप कर सकते हो, ओके। सो किसी आई थिंक किसी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि उनको पहले डॉक्टर बनना है एंड फिर आईएएस बनना है। हाँ, तो आप वैसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको पहले डॉक्टर बनना है उसके बाद आपको लगता है कि नहीं आईएएस बनना है, तो हाँ, कंप्लीटली आपकी मर्जी है। चलो, सो यही डाउट्स थे आप बच्चों के। सो आई होप ये डाउट्स क्लियर हो गए हैं। आगम, भावेश, इसके अलावा भी अगर आपके और भी कोई डाउट्स हों कमेंट सेक्शन में डाल देना, नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर कर दिया जाएगा, ओके। चलो एक क्विज स्टार्ट करते हैं, प्रीवियस लेक्चर के ऊपर बेस्ड है। उसके बाद मैंने आपको बताया आज के क्लास में बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है ब्लडी संडे, ठीक है, तो वो हम कवर करेंगे आज के क्लास में। उससे पहले एक क्विज रख लेते हैं, आराम से सोच समझ के आंसर करना क्विज के क्वेश्चंस को। स्टार्ट करते हैं। First question, who felt that in a repressive society like Tsarist Russia, the party should be disciplined and should control the number of quality of its member? Option A, Bolshevik, option B, Menshevik, option C, both A and B, या फिर option D, none of these. इनमें से किसको लगता था कि हम अपने पॉलिटिकल पार्टी में हमें सोच समझ के लोगों को डालना चाहिए, ऐसे नहीं कि किसी को भी हमने पार्टी में डाल दिया। Next question, Russia was a dash, ठीक है, डैश का मतलब यहाँ पे पॉलिटिकल सिस्टम पूछा जा रहा है उस टाइम के रशिया का। Option A democracy, option B republic, option C autocracy, option D none of these.
Next question, some Russian socialist felt that the Russian peasant culture of dividing land periodically made them dash. Option A, natural socialist. Option B, natural capitalist. Option C, conservatives. Option D, radicals. तो जब रशिया के फार्मर्स स्टार्टिंग से अपने लैंड को डिवाइड करते हुए आ रहे हैं तो इस रीजन की वजह से हम उनको क्या कह सकते हैं? Next question, why did membership to workers association rose in 1904? तो 1904 में ऐसा क्या हुआ कि वर्कर्स एसोसिएशन में मेंबरशिप अचानक से बढ़ने लग गई? Option A, prices went up. Option B, real wages declined. Option C, workers were being dismissed. अगर तीनों ऑप्शंस आपको राइट लग रहे हैं तो option D, all of the above. Next question, who were Jadidist? Option A, social reformers. Option B, Muslim reformers. Option C, Christian reformers, या फिर option D, none of these. Next question, in 1914 who was the ruler, ruler of Russian Empire? So 1914 में Russian Empire के रूलर कौन थे, रशिया में राजा कौन थे? Option A Louis sixteen, option B Tsar Nicholas two, option C Karl Marx, option D none of these. चलो जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं इन क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन में आप बच्चों से क्या पूछा जा रहा है कि पॉलिटिकल, ऐसी कौन सी पॉलिटिकल पार्टी थी जिनके लोगों को लग रहा था कि अभी फ़िलहाल रशिया की कंडीशन ऐसी है कि हमें अपने पॉलिटिकल पार्टी में किसी को ऐड करने से पहले थोड़ा सोचना चाहिए, हमें क्वालिटी के ऊपर ध्यान देना, मतलब अच्छे मेंबर्स को अपने पॉलिटिकल पार्टी के अंदर डालना है। तो ये थिंकिंग थी बोल्शेविक लोगों की, ठीक है। बोल्शेविक पॉलिटिकल पार्टी के लीडर कौन थे? लेनिन थे। एंड वो मानते थे कि हमें ऐसा नहीं करना कि किसी को भी हमने अपने पॉलिटिकल पार्टी में डाल दिया, हमें क्वालिटी के ऊपर ध्यान देना, अच्छे मेंबर्स को ही डालना है। ठीक है, मेंशेविक की ऑपोजिट थिंकिंग थी, वो लोग कहते थे कि नहीं, पॉलिटिकल पार्टी अगर बनाई है तो it should be open to all. It should be open to all का क्या मतलब है? जिसका मन कर रहा है उनको ज्वाइन करने देना चाहिए। तो राइट आंसर क्या है हमारा? Option A. Next question, Russia was a dash. Russia में क्या, कौन सा पॉलिटिकल सिस्टम था उस टाइम पे? डेमोक्रेसी नहीं था, रिपब्लिक भी नहीं था। रिपब्लिक में हम लोग खुद इलेक्ट करते हैं अपने स्टेट के लीडर को। ठीक है, उस टाइम पे ऑटोक्रेसी था। ठीक है, ऑटोक्रेसी में क्या होता है, कोई एक इंसान होता है पूरे सिस्टम में एंड वो एक इंसान बहुत ज़्यादा पावरफुल होते हैं। ठीक है, मतलब पूरा सिस्टम वही संभालते हैं। सो ऑटोक्रेसी में ही किंग रूल भी आ जाता है। ठीक है, तो रशिया में राजा थे एंड सारे पावर्स राजा के पास थे, राजा अपनी मर्जी से चलाते थे रशिया को। ठीक है, सो राइट आंसर क्या है? Option C, autocracy. Next, some Russian socialist felt that Russian peasants custom of dividing land periodically made them. अच्छा, तो रशियन पेजेंट्स, रशियन फार्मर्स के बारे में मैंने आप बच्चों को क्या बताया था कि वो लोग क्या करते थे, मीर सिस्टम को फॉलो करते थे। मतलब वो वो लोग क्या करते थे, आपस में अपने ज़मीन को जोड़ के साथ में फार्मिंग करते थे एंड जिस फार्मर को ज़्यादा ज़रूरत होती थी पैसों की, ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स थे जिस फार्मर के, उनको ज़्यादा हिस्सा, ज़्यादा प्रॉफिट का ज़्यादा हिस्सा दे दिया जाता था। तो काफ़ी लोग मानते थे कि क्योंकि रशिया के फार्मर्स इस सिस्टम को फॉलो करते हैं, ये लोग नेचुरली सोशलिस्ट हैं। ठीक है, क्योंकि सोशलिस्ट लोग क्या मानते हैं कि रिसोर्सेज इक्वल तरीके से यूज करो, सबको मिले रिसोर्सेज। तो क्योंकि रशिया के फार्मर्स इस अलग तरीके से फार्मिंग करते थे, तो कुछ लोगों का मानना था कि रशिया के फार्मर्स नेचुरल सोशलिस्ट थे। ठीक है, इनके अलावा कुछ लोगों का ये भी मानना था कि फार्मर्स नहीं बल्कि वर्कर्स नेचुरल सोशलिस्ट हैं। ठीक है, सो लोगों की अलग अलग थिंकिंग थी उस टाइम पे। Next, why did membership to workers association rise in 1904? So अचानक से वर्कर्स एसोसिएशन की मेंबरशिप बढ़ने क्यों लग जाती है? प्राइसेस वेंट अप, बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई थी। ठीक है, रियल वेजेस कम होने लग गए थे। रियल वेजेस आप बच्चों को याद होगा, कल हमने डिस्कस करा था। वर्कर्स को हटाया जा रहा था, ठीक है, इंडस्ट्री से निकाला जा रहा था। तीनों ऑप्शंस राइट हैं, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, all of the above. जदीदिस्ट कौन थे? मुस्लिम रिफॉर्मर्स थे। इनके बारे में हमने कब पढ़ा था? जब हम बात कर रहे थे कि ये लोग भी सपोर्ट कर रहे थे और कह रहे थे राजा से कि हमें एक नया कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, हमें कॉन्स्टिट्यूशन बनाने दो।
राइट आंसर आपका ऑप्शन बी है। और 1914 में रशिया के राजा कौन थे? ठीक है, वो थे Tsar Nicholas two. Right answer है ऑप्शन बी। ये आप बच्चों का क्विज था, जिन भी बच्चों के राइट आंसर्स हैं, very good, keep it up. I think अब तक काफ़ी बच्चों ने कमेंट सेक्शन में डाल दिया होगा six out of six, all answers correct, so keep it up. अगर गलती हो रही है कोई बात नहीं, पहली बार हिस्ट्री समझ रहे हो आप, आ, नहीं पहली बार तो हिस्ट्री नहीं समझ रहे, पहली बार ये चैप्टर आप मेरे साथ समझ रहे हो। सीखते टाइम इधर उधर गलतियां हो जाती हैं, पर गलतियों को याद रखो, नेक्स्ट लेक्चर में रिपीट नहीं करना है, ठीक है। चलो आगे पढ़ आगे पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और Russian Revolution के टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। सो 1904 की बात है ये। मैंने आप बच्चों को बताया था कि 1904 रशिया के वर्कर्स के लिए एक अच्छा टाइम नहीं था, क्योंकि अभी हमने क्विज में भी डिस्कस करा महंगाई बढ़ रही थी, रियल वेज कम हो रहा था, और इस दौरान क्या होता है, वर्कर्स एसोसिएशन में काफ़ी सारे मेंबर्स ज्वाइन करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अब ऐसे में क्या होता है, members of the assembly of Russian workers were dismissed at Putilov iron works, ठीक है। तो चार मेंबर्स थे, ठीक है, चार रशियन वर्कर्स थे जिनको एक इंडस्ट्री से बाहर कर दिया जाता है, ठीक है। 1904 की बात है, चार लोगों को प्यूटिलोव आयरन वर्क्स, ये इंडस्ट्री का नाम है, यहाँ से निकाल दिया जाता है बाहर, ठीक है। एंड इस रीजन की वजह से लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, ठीक है। There was a call for industrial action, पूरे इंडस्ट्री में सारे वर्कर्स मिलके स्ट्राइक करने लग जाते हैं कि ऐसे इतने मुश्किल टाइम पीरियड में क्यों लोगों को निकाला जा रहा है बाहर, ठीक है। वैसे तो अगर हम देखें तो चार मेंबर्स को निकालना एक बहुत बड़ा इशू नहीं है, पर आपको इसे इस सेंस में समझना है कि उस टाइम पे रशिया की कंडीशन आ, ऐसी थी कि वर्कर्स बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड थे, बहुत परेशान थे। तो ऐसे में जब चार और मेंबर्स को निकाल दिया जाता है तो उनका जो फ्रस्ट्रेशन है वो मतलब एकदम बर्स्ट आउट हो जाता है और वो लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। Over the next few days, so कुछ आने वाले नेक्स्ट फ्यू डेज में क्या होता है, one lakh ten thousand workers went on strike. बहुत सारे वर्कर्स स्ट्राइक करने लग जाते हैं। कहाँ? सेंट पीटर्सबर्ग में। सेंट पीटर्सबर्ग सारे बच्चों को याद है, इंडस्ट्रियल एरिया है रशिया का। सो, वहाँ पे काफ़ी सारे लोग स्ट्राइक करने लग जाते हैं और स्ट्राइक करते टाइम ये लोग डिमांड क्या रखते हैं, ये लोग कहते हैं कि reduce the working reduce the working hours, ठीक है, वर्किंग डे जितने दिन इन लोगों को काम करना पड़ता है और वर्किंग आवर जितने घंटे इन लोगों को काम करना पड़ जाता है, इन सारी चीज़ों को कम करो और हमसे सिर्फ एट आवर्स काम कराया करो, ठीक है। हमने क्या डिस्कस करा था, कई बार फिफ्टीन सिक्सटीन आवर्स तक ये लोग काम करते थे एंड इनको कोई सैलरी नहीं दी जाती थी। तो इन लोगों ने कहा कि ऐसा अब नहीं चलेगा, वर्किंग आवर्स को कम करो, हम लोग आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करेंगे, ठीक है, और हमारी सैलरी को, वेजेस मतलब सैलरी, सैलरी को बढ़ाओ, साथ ही साथ हमारे वर्किंग कंडीशन को भी ठीक करो। तो ये कह के इतने सारे लोग, वन लाख के ऊपर लोग स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। अब ऐसे में क्या होता है, एक पर्सन होते हैं, ठीक है, उनका नाम होता है फादर गेपॉन, तो फादर होते हैं वो, एंड ये उन्हीं की इमेज है। ये लोग ये क्या करते हैं, फादर गेपॉन क्या करते हैं, कुछ लोगों को अपने साथ कलेक्ट करते हैं और ये बोलते हैं कि हम लोग विंटर पैलेस चलेंगे, ठीक है। अब विंटर पैलेस क्या है? विंटर पैलेस राजा के महल का नाम है, ठीक है। सो सार निकोलस टू के राजा, जो राजा थे उनके महल का नाम है विंटर पैलेस टू। तो कुछ वर्कर्स और फादर गेपॉन ये लोग ये सोच के निकलते हैं कि हम लोग विंटर पैलेस जाएंगे और वहां जाके हम कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ राजा से प्यार से बात करके राजा को समझाएंगे कि देखो राजा, हमारे यहाँ पे वर्कर्स इतने परेशान चल रहे हैं, आप प्लीज़ कोई सोल्यूशन दो, ठीक है। सो इनका प्लान होता है कि राजा के पास जाएंगे और आराम से बात करके आएंगे। पर क्या होता है, जैसे ये लोग विंटर पैलेस जाते हैं तो राजा से तो ये लोग नहीं मिल पाते। राजा क्या करते हैं, वहां पे पुलिस को भिजवा देते हैं, ठीक है। पुलिस और कोसैक्स, कोसैक्स क्या होते हैं, जो स्पेशल टाइप ऑफ पुलिस होते हैं, मिलिट्री के कुछ मेंबर्स होते हैं, राजा के जो पर्सनल बॉडी गार्ड्स होते हैं, उन लोगों को भी भेज देते हैं कि ये जो भी लोग आ रखे हैं विंटर पैलेस में, इन लोगों को जाके संभालो, ठीक है। और पुलिस क्या करती है इस, इस दौरान हंड्रेड वर्कर्स को पुलिस मार देती है एंड थ्री हंड्रेड वर वुंडेड। कुछ सौ लोग मर जाते हैं पुलिस के वजह से और तीन सौ लोगों को चोट लग जाती है, बहुत ज़्यादा इंजरी हो जाती है, ठीक है। और इस दिन जब ये इंसिडेंस हुआ था, जब फादर गेपॉन लोगों को लेके गए थे विंटर पैलेस पर, राजा नहीं आते, राजा पुलिस को भेज देते हैं, पुलिस काफ़ी सारे लोगों को मार देती है। इस दिन को क्या कहा जाता है रशियन हिस्ट्री में, ब्लडी संडे कहा जाता है, ठीक है। उस दिन संडे था, ब्लडी संडे मतलब उस दिन डेथ हुई थी लोगों की, इसलिए ये टर्म यूज किया जा रहा है। It started a series of event that became as the 1905 revolution. So Bloody Sunday से सारी कहानी स्टार्ट होती है एंड यहाँ से धीरे धीरे रशिया के लोग और गुस्सा होने लग जाते हैं, ठीक है। सो, इसे आप थोड़ा इंडिया के साथ भी रिलेट कर सकते हो। सो um, इंडिया में आप कैसे रिलेट कर सकते हो? इंडिया में आप बच्चों को याद होगा जलियांवाला बाग मैसेकर, जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था, है ना। तो उसमें क्या होता है, काफ़ी सारे इंडियंस के ऊपर ओपन फायरिंग कर दी जाती है, ब्रिटिशर्स ओपन फायरिंग कर देते हैं, ठीक है। एंड ब्रिटिशर्स का मकसद क्या होता है वैसे कि हम इंडियंस को डराएंगे, उनको चुप करवाएंगे, ओपन फायरिंग कर देंगे तो कुछ दिन ये लोग चुप रहेंगे, ठीक है। पर एक्चुअल में ऑपोजिट इफेक्ट क्रिएट हो जाता है। जब ये लोग हमारे ऊपर ओपन फायरिंग करते हैं तो पूरे इंडिया में लोग इतने गुस्सा हो जाते हैं, लोगों को ये लग, देखो इससे पहले भी लोगों को पता था कि ब्रिटिशर्स बुरे हैं, उनको भगाने की ज़रूरत है, पर जलियांवाला बाग इंसिडेंट के बाद हम लोगों को एक श्योरिटी आ जाती है कि ब्रिटिशर्स ये लोग हमको मार भी देंगे, ये लोग हमारे ऊपर ओपन फायरिंग भी कर देंगे, ठीक है। तो हमें इनको इंडिया के बाहर करने की ज़रूरत है। तो सेम चीज़ यहाँ रशिया में भी होती है, ठीक है। इससे पहले भी लोगों को पता था कि सार निकोलस टू अच्छे राजा नहीं है, राजा को हटाने की ज़रूरत है, कॉन्स्टिट्यूशन लाने की ज़रूरत है। पर जब राजा इतने, राजा की वजह से जब इतने सारे लोग मर जाते हैं तो रशिया के लोगों के अंदर एक श्योरिटी आ जाती है कि नहीं, अब तो हमें कुछ करना ही पड़ेगा, राजा को हटाना पड़ेगा। ओके, सो इस इंसिडेंट को हम ब्लडी संडे कहते हैं। अभी हम आगे और थोड़ा पढ़ते हैं, उससे पहले ज़रा मुझे ये बताओ, क्या यहाँ तक सारे बच्चों को क्लियर है? अगर क्लियर है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में थम्स अप डाल दो। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछो, हैशटैग डाउट लिख के नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर कर दिया जाएगा। थम्स अप डाल दिया सबने, आगे बढ़े, यहाँ तक समझ आ गया? चलो आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। अब ब्लडी संडे की वजह से क्या होता है, strikes took place all over the country. पूरे रशिया में लोग क्या करना स्टार्ट कर देते हैं, स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। Universities close down when student bodies stage walkout. सारे बच्चे क्या करते हैं, यूनिवर्सिटीज में जाना बंद कर देते हैं, ठीक है। स्टूडेंट स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देते हैं तो यूनिवर्सिटीज को, कॉलेजेस को भी बंद करना पड़ जाता है, ठीक है। सब लोग कंप्लेन करने लग जाते हैं कि रशिया में क्या कंडीशन चल रही है, हमारे पास कोई लिबर्टी नहीं है, कोई आज़ादी नहीं है, ठीक है। Lawyers, doctors, engineer, middle class के लोग, यूनियंस के लोग, ये सारे लोग अब और ज़्यादा डिमांड करने लग जाते हैं कि हमें सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, हमें सबसे पहले एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या होता है, ऐसे लोग, ग्रुप ऑफ पीपल जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं, ठीक है। इंडिया में भी था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, आप बच्चों को याद होगा। सो अब रशिया के सारे lawyers, doctors, engineers, middle class के लोग, ये सारे लोग मिलके यूनियन बनाते हैं, ग्रुप बनाते हैं और राजा से कहते हैं कि बहुत हो गया, हमें सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए। तो ये जो हमने अभी ये कुछ लाइन पढ़ी है, इसे आप ऐसे भी समझ सकते हो कि ये आफ्टर इफेक्ट था ब्लडी संडे का, ठीक है। ब्लडी संडे की वजह से लोग इतने गुस्सा हो जाते हैं कि इतना गुस्सा हो जाते हैं कि वो राजा से बोलते हैं कि नहीं, अब हमें जल्द से जल्द कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए। अब ऐसे में राजा डर जाते हैं, ठीक है। राजा को लगता है कि अब तो जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए हैं, हमें कुछ करना होगा, इन लोगों को मनाना होगा, ठीक है। तो अब राजा क्या कहते हैं इन लोगों से कि चलो ठीक है, आप लोग इतना स्ट्राइक कर रहे हो, इतनी मेहनत कर रहे हो, रिवोल्ट कर रहे हो, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक पार्लियामेंट बनाते हैं, ठीक है। तो लोग खुश हो जाते हैं बहुत।
आपको याद होगा हमने प्रीवियस कुछ लेक्चर्स में जब Russian Revolution का इंट्रोडक्शन चल रहा था तब मैंने आप बच्चों को बताया था कि रशिया में पार्लियामेंट नहीं बना था काफ़ी टाइम से, ठीक है। क्योंकि देखो पार्लियामेंट का क्या काम होता है, राजा के ऊपर नजर रखना, ठीक है, ये देखना कि राजा कुछ गलत ना करे, अगर राजा कुछ गलत करते हैं तो राजा को समझाना कि ये सारी चीजें मत करो। पर रशिया के राजा को लगता था कि अगर पार्लियामेंट बना दी गई तो मेरे पावर्स कम हो जाएंगे, मुझे किसी को जवाब देना पड़ेगा, तो इसीलिए रशिया के राजा काफी टाइम तक पार्लियामेंट को बनने नहीं देते। पर इस दौरान ब्लडी संडे के बाद क्योंकि लोग इतने ज्यादा गुस्सा होते हैं तो राजा सोचते हैं कि चलो इन लोगों के लिए एक पार्लियामेंट बना देते हैं तो ये थोड़ी देर चुप हो जाएंगे, ठीक है। सो पार्लियामेंट को ही रशिया में ड्यूमा कहा जाता है। ओके, सो अब, अब आप चैप्टर में जहां पे भी ड्यूमा वर्ड सुनोगे डरना नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना कि किस चीज के बारे में बात हो रही है, पार्लियामेंट के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो सार निकोलस राजा क्या करते हैं, एक पार्लियामेंट बनाते हैं, ठीक है, इलेक्टेड लोगों को पार्लियामेंट में रखते हैं, ठीक है। पर पहली बार जब ये पार्लियामेंट बनाते हैं तो सिर्फ 75 डेज के अंदर पार्लियामेंट के लोगों को हटा देते हैं, ठीक है। सो लोगों को दिखाने के लिए एक पार्लियामेंट बनाया जाता है, वहां पे लोगों को बिठाया जाता है, पर नेक्स्ट 75 डेज के अंदर राजा क्या करते हैं, हटा देते हैं इस पार्लियामेंट को, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, आने वाले नेक्स्ट 3 मंथ्स के अंदर राजा फिर से एक पार्लियामेंट में इलेक्शन कराते हैं और एक सेकेंड ड्यूमा को रखते हैं, ठीक है। सेकेंड ड्यूमा मतलब सेकेंड पार्लियामेंट को बनाते हैं, ठीक है। तो ये बार-बार ऐसा क्यों कर रहे होते हैं, पार्लियामेंट को बना रहे हैं, पार्लियामेंट को हटा रहे हैं, इसका रीजन ये है कि राजा ये नहीं चाहते कि लोग कि एक पार्लियामेंट बने और पार्लियामेंट राजा से क्वेश्चन करे कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, पहले हमें जवाब दो, ठीक है। तो इस वजह से राजा पूरी कोशिश कर रहे होते हैं कि पार्लियामेंट ना बने। He changed the voting laws and packed the third Duma, ठीक है। अब सेकेंड ड्यूमा को भी हटा दिया जाता है, थर्ड ड्यूमा, ठीक है, थर्ड पार्लियामेंट आते हैं, ठीक है। और थर्ड पार्लियामेंट में जब लोगों को इलेक्ट किया जाता है तो इस दौरान राजा क्या करते हैं, वोटिंग लॉज को थोड़ा इधर उधर चेंज कर देते हैं और अपने मर्जी के लोगों को पार्लियामेंट में बिठा देते हैं, ठीक है। सो फर्स्ट और सेकेंड ड्यूमा में क्या था, रशिया के लोगों के बीच इलेक्शन होता था एंड वो अपने मर्जी से लोगों को पार्लियामेंट में डालते हैं। अब फर्स्ट और सेकंड पार्लियामेंट को तो राजा हटा देते हैं, उनको अच्छा नहीं लगता। अब एक थर्ड पार्लियामेंट बनता है, थर्ड पार्लियामेंट में वोटिंग लॉज को चेंज कर दिया गया ताकि राजा अपने मर्जी से लोगों को डाल पाए पार्लियामेंट में, ठीक है। तो अपने मर्जी से किसको डालते हैं राजा पार्लियामेंट में, वो डालते हैं कंजर्वेटिव्स को, ठीक है। अब कंजर्वेटिव्स को क्यों डाला जाता है, कंजर्वेटिव्स कौन थे, ठीक है, थोड़ा बहुत पहला लेक्चर याद करो। पहले लेक्चर में हमने पढ़ा था ना लिबरल्स, रेडिकल्स, कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव मतलब ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि सिस्टम ना बदले, ठीक है। अब कोई ऐसा क्यों चाहेगा कि सिस्टम ना बदले, मतलब ये लोग रॉयल फैमिली के लोग हैं, ठीक है, रॉयल फैमिली के लोग क्यों चाहेंगे कि राजा हट जाए या सिस्टम बदल जाए? इस सिस्टम में उनको बहुत आज़ादी मिल रही है, ठीक है, उनको बहुत पावर्स दी जा रही हैं। तो कंजर्वेटिव्स ऐसे लोग थे जो चाहते थे कि सिस्टम ना बदले, और कंजर्वेटिव्स तो राजा की बात मान के चलेंगे रॉयल फैमिली के लोग। तो अब राजा क्या करते हैं, कंजर्वेटिव्स को अपने पार्लियामेंट में भर देते हैं और वो एक्स्ट्रा ध्यान रखते हैं इस चीज़ का कि लिबरल्स और रेवोल्यूशनरीज ये बिल्कुल भी पार्लियामेंट में ना आए। ठीक है, क्यों? लिबरल्स और रेवोल्यूशनरीज कौन थे? ये ऐसे लोग हैं जो जल्द से जल्द सिस्टम को बदलना चाहते हैं, रशिया में बदलाव लाना चाहते हैं, राजा के सिस्टम को हटाना चाहते हैं। ठीक है, तो राजा क्या करते हैं, तीसरा ड्यूमा बनाते हैं और कंजर्वेटिव, लिबरल्स और रेवोल्यूशनरीज को, कंजर्वेटिव्स को रखते हैं पार्लियामेंट में और लिबरल्स और रेवोल्यूशनरीज को हटा देते हैं। ठीक है, चलो अभी हम आगे थोड़ा और पढ़ते हैं, उससे पहले मुझे ये बताओ क्या यहाँ तक सारे बच्चों को सब कुछ क्लियर है? अगर क्लियर है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में थम्स अप डाल दो, कोई डाउट है तो हैशटैग डाउट और अपने डाउट को पूछो, नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर कर दिया जाएगा। यहाँ तक आ गया समझ? चलो थम्स अप डाल दिया सबने, आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, the first world war and the Russian empire. अब इस दौरान क्या होता है, 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है। Okay, so first world war का असली जो बैकग्राउंड होता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर किस रीजन के वजह से हो रहा है, हो रहा होता है, ये आप क्लास टेंथ के फर्स्ट चैप्टर में समझोगे इन डिटेल। ठीक है, क्लास टेंथ के हिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर में आपको इन डिटेल बताया जाता है कि क्या रीजन होता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का। अभी के लिए आप ये समझो कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होता है रशिया एंड रशिया के ऊपर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होने से क्या इफेक्ट पड़ता है, ये अब हम धीरे धीरे समझना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो ये टॉपिक भी वैसे बहुत सुपर इंटरेस्टिंग है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या क्या होता है, रशिया के लोग कैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कंडीशन को हैंडल करते हैं, ये अब आपका नेक्स्ट टॉपिक है, ये अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। ओके, तो मैं आप बच्चों को एक बहुत ही शॉर्ट होमवर्क दे देती हूँ। ठीक है, सो आपका होमवर्क है write a short note on bloody Sunday. Bloody Sunday के बारे में इन डिटेल हमने पढ़ा आज की क्लास में। आपको क्या करना है, बहुत ही शॉर्ट में अच्छे से शॉर्ट नोट में समझाना है ब्लडी संडे के बारे में, पॉइंट वाइज लिखना, अच्छी हैंड राइटिंग में लिखना, कमेंट सेक्शन में डालते टाइम हैशटैग डाउट जरूर लिखना ताकि मुझे ईजिली इतने बड़े कमेंट सेक्शन में आपका होमवर्क मिल जाए। ठीक है, चलो सो आज के लिए इतना ही करेंगे। कल के क्लास में आपको पता ही है Russian Revolution टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। बाकी सैटरडे क्योंकि राज पांडे और भी बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में आ, थोड़ा बहुत बता दो, तो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, फंडामेंटल राइट्स को हम सैटरडे डिस्कस करेंगे। स्पेशल क्लास होगा सैटरडे, लाइव इंटरेक्शन भी होगा आपका। तो कल की क्लास एंड सैटरडे की क्लास इंपॉर्टेंट होगी, मिस नहीं करना है। ठीक है, चलो so that's it for today, आज के लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.